From two of the six writers of Scary Movie
I've had it with these.
and Kid.
Oh my god, you shot my gun! Nice.
आज की स्टोरी चार ऑर्फन्स की है जो कि फॉर्चुनेटली एक साथ एक जगह मिलते हैं। सबसे पहले हम हमारी फर्स्ट ऑर्फन लूसी को एक ओल्ड म्यूजियम में भागते हुए देखते हैं। वो किसी से टकरा कर गिर जाती है और वो एक ओल्ड मैन ज़मीन पर पड़ा है। लूसी कहती है प्लीज़ डोंट डाई। वो ओल्ड मैन जो कि म्यूजियम का क्यूरेटर है और लूसी उसके हाथ पर खड़ी हुई है। तभी वो कहता है प्लीज़ मेरे हाथ से हटो। क्यूरेटर नेकेड और एक सर्कल में लेटा हुआ है और जिसकी बॉडी पर कुछ स्टार बने हैं, जिसे देख लूसी कहती है इट इज़ कोड. तभी सिलास को दिखाया जाता है जो कि खुद को हंटर से मार रहा है और उसकी तरफ वो आ रहा है, जिसे देख लूसी चिल्लाते हुए कहती है please give me another clue. और क्यूरेटर उठ करके डांस करते हुए उसे एक अल्फ़ाबेट बना करके तैयार करता है जो कि डोविंसी है और वापस से क्यूरेटर ज़मीन पर गिर जाता है। तभी लूसी को सामने एक पेंटिंग दिखाई जाती है जो कि मोनालिसा की पेंटिंग है। उस पर लिखा हुआ so lame the hair of Tom लिखा उसे नजर आता है, जिसे देख वो कोड सेवन पता कर लेती है और वो एक वेंडिंग मशीन से एक चॉकलेट निकालती है जिसके अंदर उसे एक गोल्डन टिकट का जो कि एपिक एडवेंचर का मिलता है। तभी उसकी सैंडल्स हील क्रैक होती है और वो नीचे झुकती है। तभी सिलास उसके ऊपर आकर के कूदता है और वेंडिंग मशीन के अंदर चला जाता है। इसके बाद हम देखते हैं हमारे नेक्स्ट ऑर्फन जिसका नाम एडवर्ड है, जो कि मैक्सिकन के मॉन्टेसरी में और बच्चों के साथ में रहता है। खाने के टेबल पर उसको दिखाया जाता है। उसकी प्लेट में हम देखते हैं एक बहुत ही ज़्यादा गंदा सा खाना रखा है, एक मरी हुई बिल्ली के साथ में कुछ तो रखा हुआ है जिसे वो खाने से मना करता है। तब कुक उसे नाचो चीज़ फ्लेवर डोरिटोस के चिप्स दिखाता है, ये कहते हुए कि आज उसके लिए कुछ स्पेशल है और वो उन्हें खाता है और चबा करके एडवर्ड के मुंह पर उगल देता है। और कुक उसे कहता है तुम क्या खुद को स्पेशल समझते हो। तभी वो वहाँ बैठे एक और ऑर्फन चेंचिटो को बुलाता है और उससे वो उसकी पिटाई लगवाता है और चेंचिटो उसे पटक पटक करके मारता है। और उस दौरान हम देखते हैं कि एडवर्ड को भी एक गोल्डन टिकट मिलता है। अब हमारी थर्ड ऑर्फन दिखाई जाती है जिसका नाम सुजैन है। वो अपने न्यू पेरेंट्स से मिलने नाम्बिया जा रही है और वो प्लेन में बैठी है। वो एयर होस्टेस से पानी पीने के लिए मांगती है, जहां पानी की जगह उसे स्नेक सर्व किया जाता है। और हम देखते हैं कि सुजैन के पैर, ओह माय गॉड, उसके पैर से एक स्नेक उसकी गर्दन तक पहुंचता है और अब पूरे प्लेन में स्नैक्स किसी की नाक, किसी के प्राइवेट पार्ट पर, किसी के ब्रेस्ट और सब चिल्लाने लगते हैं। तभी सैमुअल जैमसन वहां आता है और सुजैन को उठा करके नीचे प्लेन से नीचे फेंक देता है, जो कि पेरिस हिल्टन के ऊपर आकर के गिरती है और उसके पर्स से उसे भी वही गोल्डन टिकट मिलता है, जिसे देख वो बहुत खुश हो जाती है।
और अब हमारा लास्ट और फोर्थ ऑर्फन दिखाया जाता है जिसका नाम है पीटर, जो कि म्यूटेंट एकेडमी में है, जहां उसे एक्समैन की हीरोइन मिस्टिक नज़र आती है। पीटर उसे घर पर इनवाइट करता है डांस करने के लिए। तभी वहाँ पर हम देखते हैं वुल्वरिन, थंडर गर्ल, स्टॉर्म के साथ में वहाँ पे उन लोगों की एंट्री होती है और वुल्वरिन पीटर को सिर्फ पुश करके चला जाता है क्योंकि वो उसकी गर्ल मिस्टिक से बात कर रहा था, लेकिन पीटर उसे गाली देता है। तब वुल्वरिन उसे फाइट करने का बोलता है, लेकिन पीटर जब फाइट के लिए रेडी होता है तो वो एक हैंड की तरह से करने लगता है। इवन उसकी बैक पर चिकन के विंग्स भी निकल आते हैं। जब उसका सब लोग वहाँ मजाक बनाते हैं तब मैग्नेटो वहाँ आता है और वो भी उसका मजाक बना करके चला जाता है। तभी पीटर को भी वो टिकट मिलता है और अब चारों पीटर, लूसी, सुजैन, एडवर्ड एक जगह पहुँचते हैं जो कि एपिक ऑफ एडवेंचर था, जहाँ पर विली वोंक उनका वेलकम करता है। और अब चारों एक नई दुनिया में, जहाँ पर एडवर्ड जगह को देख ओ चॉकलेट रिवर और दौड़ करके जाता है और चॉकलेट खाने लगता है, जिस पर विली वोंका कहता है दरअसल वो सीवर लाइन है और एडवर्ड वापस से वॉमिट करने लगता है। तब विली कहता है तुमको पता है मेरे यहाँ की कैंडी चॉकलेट्स इतना स्पेशल क्यों हैं? क्योंकि इनमें इंसानों की बॉडी के पार्ट्स, वो भी स्पेशल वाले पार्ट्स मिलाए जाते हैं, रियल ह्यूमन बॉडी के पार्ट्स। इतना सब कुछ सुनने और देखने के बाद वो चारों वहाँ से बाहर जाने का बोलते हैं और एडवर्ड तो बाहर भागने के लिए भी दौड़ता है, लेकिन विली गेट को क्लोज कर देता है और कहता है अब तुम मेरे हो। और वहाँ मौजूद सभी बोने उनको ले जाते हैं और चारों के बॉडी के स्पेशल पार्ट्स भी निकालते हैं, लाइक बूब्स, बॉल्स, दांत, खोपड़ी। और अब विली उनके ऊपर अपने नाम की स्टैम्प भी लगा देता है और चारों को एक कमरे में बंद कर देता है, जहां पीटर कहता है वो किधर जाएगा, उसके पास उसका अपना घर नहीं है। जिस पर एडवर्ड कहता है मुझे लगा था ये गोल्डन टिकट मेरे लिए लकी होंगी, हम चारों अगर यहाँ मर भी जाएं तो भी किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। और चारों एक दूसरे को मारने लगते हैं। तब पीटर कहता है हमको यहाँ एक साथ रहकर बाहर निकलने का रास्ता खोजना होगा। इतना सुन लूसी उसे कुछ मार देती है। तभी उन चारों को विली के आने की आवाज़ आती है, जिसे सुन वो चारों छिपने की कोशिश करते हैं, जो कि स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा कि वो किस तरह से छिपते हैं। और लूसी को एक गेट नजर आता है और जब वो उसे खोलती है तो उसमें से ढेर सारा सामान उसके ऊपर आकर के गिर जाता है और एक लड़की भी वहाँ से बाहर निकल करके भागती है और लूसी उसके अंदर जाती है। वहाँ उसे कोई भी नज़र नहीं आता, पर लेकिन उसे बार बार पंच पर पंच कोई तो मारता है और वो वहाँ से एक बर्फीली जगह पहुँचती है और वहाँ पर एक पोल उसे नज़र आता है जिसे वो टंग से टच करती है और उसकी टंग उसी से चिपक जाती है। और तभी वहाँ पर मिस्टर टमनस आकर उसे उठाकर फेंक देता है और लूसी की टंग उसी पोल पर चिपकी रह जाती है और वो जगह नार्निया थी। इसके बाद और अब वो दोनों एक दूसरे को इंट्रो देते हैं, जिस पर टमनस बताता है I am a faun, means half man half god. Even वो अपनी फैमिली की एक फ़ोटो भी दिखाता है जिसमें उसके फादर के साथ में एक बकरी है। तब वो उससे पूछता है कि तुम, तब वो बताती है I am Lucy और मेरे दोनों पेरेंट्स ह्यूमन हैं। जिस पर उसकी बातें सुन टमनस मुंह बनाता है और वो उसे कहता है, सो तुम ईव की बेटी हो। इसके बाद टमनस उसे अपने फ़ोन clip मीन्स अपने फ्लैट को दिखाने के लिए अपने साथ लेकर के जाता है और वहाँ पर हम देखते हैं इट वाज अमेजिंग फ्लैट, हर चीज़ अवेलेबल है। इवन वो खुद के प्लाज्मा से भी उसको मिलवाता है और उसे वो अपने फ्लैट से भी भगा देता है कि वो खतरे में है और एक उसे स्कैनर कैम भी देता है। और वो जब उसका यूज़ करती है तो टमनस उसे बोलता है चली जाओ इससे पहले कि वाइट विच वो तुम्हें ढूंढ ले। और तभी एक ब्लास्ट होता है और वो भी हवा में उड़ जाती है उस स्कैनर कैम के साथ में। तभी हम एडवर्ड को देखते हैं, वो लूसी को ढूंढते हुए उसी वार्डरोब के पास आता है और ठीक उसके साथ भी वही होता है जो लूसी के साथ हुआ था और वो भी नार्निया पहुंच जाता है। तभी वहाँ पर वाइट विच अपने पिंक के साथ में वहाँ आती है और वो एडवर्ड से बात करती है। वो कहती है क्या तुम एडम के बेटे हो? तब पिंक बीच में बार बार बोलता है तो वो उसे गायब कर और एडवर्ड को राजा बनने के लिए ऑफर करती है, लेकिन वो बोलती है उससे पहले वो उसकी फैमिली मीन्स उसके और साथियों से मिलना चाहती है। तभी पिंक वापस से आता है और वो उसे वापस हवा में फेंकती है और वो उसकी गाड़ी में आकर के बैठता है जिसमें वो आई थी। तभी एडवर्ड को बाकी के तीनों ऑर्फन्स को वहाँ लाने का बोलती है और चली जाती है। तभी वहाँ पर एडवर्ड के पास बाकी के तीनों ऑर्फन्स भी आ जाते हैं और पीटर अपने खुद के टॉयलेट से वहाँ पर नाम लिखता है, इवन वो पजल भी खेलता है। और अब लूसी उनको टमनस के पास लेकर के जाती है उसी के फ्लैट में, जहाँ पर उसे एक चूहा मिलता है जिसे वो देख के डर जाती है और लूसी उसे किक मार करके बाहर कर देती है, लेकिन वो वापस आता है और वो अपना नाम हैरी बेवल बताता है और कहता है टमनस को कि वो उसका लाइफ पार्टनर है, लेकिन उसे वाइट बिच उठाकर ले गई है। जिस पर एडवर्ड कहता है शी इज़ हॉट, जिस पर हैरी बोलता है वो टमनस से लोगों को किडनैप करवाती है। लूसी कहती है क्या हम कुछ कर सकते हैं तुम्हारी हेल्प? जिस पर हैरी कहता है yes he is waiting for you at the ancient table, अगर तुम चारों उसका साथ दो तो वो वाइट बीच को डिस्टर्ब कर सकता है। हैरी कहता है पीटर स्पेशल यू. तभी पीटर को इको साउंड आता है और वो देखते हैं कि पीटर एक सुपरमैन बनकर के थग के सामने खड़ा हुआ है। थग उसकी आंखों में शूट करता है और वो नीचे गिर जाता है। तब पीटर कहता है आई कांट बी। हैरी कहता है अपने चारों तरफ देखो, जहां उन्हें famous painting the last supper painting नजर आती है और उस पेंटिंग में वो चारों खुद भी मौजूद हैं। एडवर्ड वहां से भाग जाता है। लूसी देखती है कि उसमें वो कैसे, इसका क्या मतलब है। और तभी हम देखते हैं कि पेंटिंग में से एक बंदा बोलता है, वो बोलता है कि हम सब ब्रदर और सिस्टर हैं, हम सब एक फैमिली हैं। और वो तीनों इमोशनल हो जाते हैं इतना सुन। पीटर कहता है हमारे पेरेंट्स कहाँ हैं? हैरी कहता है उन्हें वाइट विच ने मार डाला है। तभी सुजैन इधर उधर देखती है और बोलती है एडवर्ड किधर है? हम देखते हैं एडवर्ड को जो कि वाइट विच के पास है और कहता है hey honey I am at home, जहां पिंक हिट कर उसे गिरा देता है। और क्वीन मीन्स वाइट विच कहती है वो तीनों कहाँ हैं? एडवर्ड कहता है वो क्यों, मैंने तो तुम्हारे नाम का टैटू भी बनवाया है देखो। जिस पर क्वीन उसे देख कर के कहती है ये ज़्यादा से ज़्यादा फिफ्टी सेंट्स का टैटू है इडियट।
तब वो वाइट बिच उसे एक फ़ोटो फ्रेम दिखाती है जिसमें उन चारों की फ़ोटो है। मीन्स फेस तो यंग एज के हैं लेकिन बॉडी बचपन की है। और पूछती है तुम्हारी फैमिली कहाँ है, जिस पर एडवर्ड कहता है वो मेरी फैमिली नहीं है। वाइट बिच को ऐसा लगता है कि वो बता नहीं रहा। तब वाइट बिच अपना टॉप खोल उसे अपनी ब्रेस्ट दिखाती है। इतना देख उसकी आंखें बड़ी बड़ी हो जाती हैं और वो सब कुछ बता देता है मुस्कुराते हुए। तभी एस्टन कुचर वहाँ अपनी टीम के साथ आता है जो कि एक अमेरिकन सिंगर है और एडवर्ड के साथ में पंक बनाता है और वो बहुत खुश है। और तब एडवर्ड इरिटेट होकर के उसे मारता है। तभी वाइट बिच साइलस को बुलाती है और उसे उन ऑर्फन्स को मारने का बोलती है। इसके बदले साइलस रानी से खुद को बैक हिट करवाता है जिससे उसको खुशी मिलती है। वहीं वो चारों मिलकर के नार्निया में एडवर्ड को ढूंढते हैं जहां उन्हें टर्मिनस मिल जाता है और हम देखते हैं कि हैरी और टर्मिनस एक दूसरे को किस तरह से किस करते हैं। टर्मिनस कहता है एडवर्ड वाइट बिच के पास है। लूसी कहती है हमको उसको बचाना चाहिए। टर्मिनस इतना सुन लूसी को थप्पड़ मारता है, वो बहुत डेंजर है वहाँ पर। जिस पर पीटर कहता है हमको यहाँ से बाहर निकलना चाहिए। जिस पर सुजैन पीटर को थप्पड़ मारती है। तभी लूसी भी पीटर को हिट करती है। पीटर कहता है तुमने ये क्यों मारा? लूसी कहती है सॉरी भूल गई। तभी सिलास की आवाज़ सुन टर्मिनस उनको भागने का बोलता है, जिस पर लूसी कहती है तुम भी चलो साथ। टर्मिनस कहता है नहीं, मैं यहाँ पीछे रह करके उससे फाइट करके तुमको सेव करूँगा। तभी सिलास वहाँ आ जाता है और वो उसे शूट करने लगता है। उधर लूसी सुजैन गोली की आवाज़ सुन हेल्प का बोलती हैं, जिस पर पीटर कहता है उसने हमारे लिए सेक्रीफाइस किया है। तभी हम देखते हैं कि टर्मिनस की वापस से आवाज़ आती है, पीटर अगर तुम सुन रहे हो तो प्लीज़ प्लीज़ हेल्प मी। और तभी पीटर हैंड बनने लगता है, उसके बैक में पंख भी निकल आते हैं और वो वहाँ से भाग जाता है। तब सुजैन और लूसी भी ठंडा सा रेस्पॉन्स देकर के उसके पीछे जाती हैं और वो अब ऑर्फनेज हॉगवर्ट्स पहुंचते हैं, जहां पर वो Harry Potter के साथ में प्रेग्नेंट हरमाइन ग्रेंजर और रॉन वेस्ली से मिलते हैं और वो तीनों मिलकर के सुजैन, पीटर और लूसी को वाइट पिच से लड़ने के लिए ट्रेन करते हैं और उस दौरान पीटर और हैरी तीन लोगों को भी मार देते हैं। वहीं वाइट पिच नेट पर देखती है कि किड्स हैव एस्केप, तो गुस्से में वो लैपटॉप को उठा करके पिंक को मार देती है। वहीं एडवर्ड के पास में कैप्टन जैक सोलो आता है जो कि एडवर्ड एक रूम में है। तभी जैक कहता है मैं तुमको यहाँ से बाहर निकालूंगा और तुम्हारी फैमिली से तुमको मिलवाऊंगा, और एक छोटा सा चाकू निकालता है जिसे देख करके एडवर्ड बहुत खुश हो जाता है। लेकिन वो जैक चाकू से एडवर्ड को मारता है और चिल्लाता है मैन डाउन मैन डाउन। तभी वहाँ पर दो आदमी गेट ओपन कर अंदर आते हैं। तब जैक एडवर्ड को उठाकर घुमाकर उन दोनों को हिट कर वहाँ से भाग जाते हैं और पायरेट शिप पर पहुँचते हैं। और जिसे देख एडवर्ड कहता है पीटर सुजन लूसी को विश्वास ही नहीं होगा ये देख। तभी मूवी में एक सॉन्ग प्ले होता है, वॉच ऑन स्क्रीन दोस्तों। तभी वहाँ वाइट पिच बाइक के साथ आती है और जैक को एडवर्ड को पकड़ने के लिए जो उसने डील की थी पैसे देती है और वाइट बिच जैक को भी मार देती है। वहीं वो तीनों सुजन, पीटर, लूसी एस्लो के कैंप में पहुंचती हैं और एस्लो और एस्लो गर्ल से मिलते हैं। एस्लो कहता है जो कि हाफ मैन और हाफ लॉयन है, मीन्स ली मैन है, वो उनके फैमिली मेम्बर एडवर्ड को ढूंढने में उनकी मदद करेगा, लेकिन उसके बदले वो उनसे कुछ मांगता है। तभी हम देखते हैं कुछ देर में दिखाया जाता है लूसी, लीमैन, पीटर, सुजैन तीनों एक बेड पर एक ब्लैंकेट के अंदर दिखाए जाते हैं। वहीं एडवर्ड वापस उसी रूम में लॉक है और दो गार्ड्स उस रूम के बाहर हैं। तभी लीमन वहां आता है जिसे देख वो दोनों भाग जाते हैं। तभी सिलास वहां आता है और उन दोनों के बीच में फाइट होती है और फाइट लगभग बराबरी की होती है और लीमन सिलास को बहुत मारता है। तभी सुजैन, पीटर, लूसी वहां आकर एडवर्ड को वहां से ले जाते हैं। तभी वाइट विच वहां आती है और कहती है गुड बाय एस्लो और उस पर वार करती है और वो चारों वापस एस्लो कैंप पहुंचते हैं। सब लोग शांत और परेशान हैं। पीटर पूछता है क्या हुआ। तभी हैरी वहां आता है, वो कुछ बोलता उससे पहले लूसी उसे पहले के जैसे वापस से किक से उड़ा देती है और हैरी वापस से आता है और बताता है वाइट बिच ने एस्लो को मार दिया है और उन्हें वो एक पैम्पलेट भी देता है जिस पर लिखा था the Narnia Inquirer Aslo dead और वो कल अटैक भी करेगी, मीन्स युद्ध होगा। और पीटर कहता है अब हमें कौन लीड करेगा, जिस पर हैरी कहता है पीटर अब तुम हमको गाइड करोगे और वहाँ मौजूद भी सब लोग उसका साथ देने के लिए रेडी हो जाते हैं। और तभी वहाँ पर हम देखते हैं मैग्नेटो वुल्वरिन मिस्टी के अपने ग्रुप के साथ में आते हैं। सभी पीटर का वो लोग भी साथ देने के लिए रेडी हैं। तभी हम देखते हैं वहाँ मौजूद आयरन की चीज़ें मैग्नेटो को आकर के स्टक हो जाती हैं और वो नीचे गिर जाता है। तब पीटर कहता है कल हम लड़ाई लड़ेंगे तो आज रात हम पार्टी करेंगे। इतना सुन सब खुश हो जाते हैं और रात को पार्टी होती है जहां मिस्टिकी पीटर को अकेला देख वो उसके पास आती है और वो उसे एक टेंट में ले जाती है जहां पर वो इंटीमेट होने से पहले उसे बोलती है कि वो जो चाहे शेप बना सकती है, तुम क्या पसंद करोगे, जिस पर पीटर उसे कहता है big hooters, ghetto booty and big fluffy grandma arm और ब्रिटनी स्पीयर्स जैसे मोटे मोटे। और वो इतना सब देखने के बाद में पीटर खुश हो जाता है और वो दोनों इंटीमेट होते हैं। नेक्स्ट डे वो चारों मैदान में खड़े हैं जहां वो देखते हैं कि वो चारों अकेले हैं और उनके साथ में कोई नहीं और उनके सामने वाइट बीच अपनी विशाल सेना के साथ में खड़ी हुई है। तभी पीटर को वहाँ वही चिकन वाले विंग्स निकल आते हैं और वो वहाँ से भागता है, लेकिन वो वापस भी आ जाता है, उन पंखों को निकाल करके फेंक देता है और लड़ने के लिए तैयार है। तभी वहाँ पर कैप्टन जैक वाइट बिच से बदला लेने के लिए आता है जो कि एक बड़े से पहिए पर दौड़ता हुआ आता है। तभी वहाँ मौजूद बारबोसा ये देखता है और वो जैक से बदला लेने का बोलता है और एक फ्यूनरल म्यूजिक प्ले करता है और सब डांस करने लगते हैं। तभी बारबोसा वाइट बीच उसे निकाल करके जैक के फेस पर मारती है और वो जैक को जाकर के लगता है और जैक वहाँ से भाग जाता है और अब लड़ाई स्टार्ट होती है और एक एक कर तीनों घायल होकर के गिर जाते हैं, सिर्फ पीटर बचता है और वाइट बीच पीटर को मारती है कि वो ठीक वैसे ही मरेगा जैसे उसके पेरेंट्स मरे। तभी पीटर के हाथ में एक रिमोट लगता है और वो उसका एक बटन प्रेस करता है, जिससे कि वहाँ मौजूद सब पॉज हो जाते हैं। तभी वहाँ एक लड़की उसे जॉगिंग करती हुई नज़र आती है। पीटर फिर से रिमोट का एक बटन प्रेस करता है। वो लड़की स्लो मोशन में जॉगिंग करते करते वो लड़की एक मोटे से आदमी में बदल जाती है। तभी वो रिमोट से हील इंजर प्रेस करता है तो उसके तीनों साथी ठीक होकर के खड़े हो जाते हैं और अब वो चारों मिलकर उन पॉज सेना को मारते हैं और अब सिर्फ वाइट विच बचती है। तभी जैक अपने पहिए के साथ उसे उड़ा करके ले जाता है और अब हैरी उन, उन चारों को नार्निया का क्वीन एंड किंग बना देता है और अब सब खुश हैं। और टमनस भी हैरी से जाकर के मिलता है और वो एक दूसरे को किस करते हैं और इस तरह से पीटर, सुजैन, एडवर्ड, लूसी ने वापस से नार्निया को खुशहाल बना दिया, जिनका अपना कोई परिवार नहीं था, लेकिन अब वो एक फैमिली बन चुके थे और उन्होंने नार्निया पर सालों राज्य किया, जब तक कि उन्हें उनका वो वार्डरोब वापस नहीं मिला जिससे वो यहाँ नार्निया में एंटर हुए थे। और अब वो चारों बूढ़े हो चुके हैं। तभी अचानक वो चारों खड़े हुए मस्ती करते हैं और उनको वो वार्डरोब भी नज़र आ जाता है जिससे वो एंटर हुए थे। और जब वो वहाँ से एंटर करके बाहर निकलते हैं तो पहले जैसे यंग और नॉर्मल हो जाते हैं। तभी वहाँ पर हम देखते हैं बोरट आ जाता है जो कि अजीब सी ड्रेस पहन के आया है, जिसे देख लूसी क्लैपिंग करती है। बोरट कहता है, तुमने मूवी की हैप्पी ending की, यू इडियट. तभी वहाँ उन चारों के ऊपर से जैक अपने पहिए के साथ उन्हें कुचल कर निकल जाता है, जिस पर बोरट कहता है नो, और मूवी ख़त्म। दोस्तों आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.